सड़कों पर गड्ढे होना आम बात है। कई बार लोग गड्ढों की वजह से अपनी जान भी गंवा बैठते हैं, लेकिन ये गड्ढे अगर किसी के जीवन रक्षक बन जाएं तो सुनकर शायद अजीब लगेगा, लेकिन Haryana में एक ऐसा ही अजीबोगरीब मामला सामने आया। देश की सड़कों पर गड्ढे होना कोई नई बात तो नहीं है। क्या है पूरा मामला, आइए जानते हैं। दरअसल 80 साल के दर्शन सिंह बरार का शव पंजाब के पटियाला के एक अस्पताल से करनाल के पास उनके घर ले जाया जा रहा था। वहां उनके अंतिम संस्कार की तैयारियां हो चुकी थी। हालांकि शव ले जा रही Ambulance का पहिया गड्ढे में फंस गया, जिसकी वजह से गाड़ी को तेज झटका महसूस हुआ। इस बीच दर्शन के पोते बलवान सिंह ने देखा कि उनके दादा के हाथ हिल रहे हैं। इसके बाद उन्होंने ड्राइवर को वापस अस्पताल ले चलने के लिए कहा। अस्पताल में डॉक्टर्स ने दर्शन की जांच करके बताया कि वे जिंदा हैं और फिर उन्हें दूसरे अस्पताल रेफर कर दिया गया। फिलहाल दर्शन का इलाज चल रहा है, हालांकि उनकी हालत अभी भी गंभीर बनी हुई है। अस्पताल के डॉक्टर ने बताया कि हमें नहीं पता पिछले अस्पताल में क्या हुआ, लेकिन जब उन्हें यहां लाया गया तो उनकी सांसें चल रही थी। दर्शन के चेस्ट में इन्फेक्शन है, जिसकी वजह से उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही है। वहीं दर्शन के पोते बलवान ने कहा कि कुछ दिनों पहले से दादाजी को अच्छा महसूस नहीं हो रहा था, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। वे 4 दिनों तक वेंटिलेटर पर थे और फिर डॉक्टर ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। उन्होंने कहा कि मैंने परिवार को दादाजी की मृत्यु के बारे में बताया, जिसके बाद रिश्तेदारों को भी जानकारी दे दी गई। अंतिम संस्कार के लिए लोग इकट्ठे हो गए और सभी तैयारियां हो चुकी थी। बलवान ने बताया कि जब Ambulance का पहिया गड्ढे में फंस गया तो उन्होंने दादाजी के हाथों में हरकत देखी, जिसके बाद वे वापस अस्पताल चले गए। अस्पताल में डॉक्टरों ने जांच के बाद दादाजी को वापस से जिंदा घोषित कर दिया। हालांकि उनकी हालत अभी भी नाजुक है, लेकिन ये घटना किसी चमत्कार से कम नहीं है। फिलहाल हम सब चाहते हैं कि दादाजी जल्द से ठीक हो जाएं। इसी तरह की और भी वीडियोस के लिए फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए instafeed.